नमस्ते, आओ गुजराती सीखें के अगले भाग में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज के वीडियो में हम आपको गुजराती में passage हल करना सिखाएंगे। तो चलिए बिना किसी देर के शुरू करते हैं आज का वीडियो।
आज हमारे पास में नाइन्थ का गुजराती पेपर आया है। ये देखिए, इसके अंदर एक passage है गुजराती। નીચેનો ગદ્યખંડ વાંચી તેની નીચે આપેલા પ્રશ્નોના ઉત્તર આપો। और ये है इसके passage के प्रश्न। तो आज यही हम हल करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। નીચેનો ગદ્યખંડ વાંચી તેની નીચે આપેલા પ્રશ્નોના ઉત્તર આપો। नीचे के गद्य खंड को पढ़कर इसके नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो अब शुरू करते हैं। વૃક્ષો અન્યના સુખને માટે છાંયડો આપે છે, यानी कि पेड़ दूसरों के सुख के लिए छाया देते हैं। આપે છે यानी देते हैं। પોતે તાપમાં તપીને અને અસહ્ય ગરમી વેઠીને બીજાને પોતાના ફળ આપે છે। खुद धूप में तप कर और असहनीय गर्मी झेल के दूसरों को खुद के फल देता है। પોતાના ફળ આપે છે, खुद के फल देता है। પરોપકારી મનુષ્યો એવા જ હોય છે। परोपकारी मनुष्य ऐसे ही होते हैं। જો આ નાશવંત કાયાનો ઉપયોગ પરોપકાર્થે ન થવાનો હોય તો તેની ઉપયોગિતા શી? जो इस नाशवान शरीर का उपयोग परोपकार के लिए परोपकार थे नहीं हो, परोपकार के लिए ना हो तो इसकी क्या उपयोगिता? તેની ઉપયોગિતા શી? क्या? સુખડ જેમ વધારે ઘસાય તેમ વધારે સુવાસ આપે, यानी कि सुखड़ यानी चंदन જેમ વધારે ઘસાય, जैसे ज़्यादा घिसते हैं તેમ વધારે સુવાસ આપે, उतना ही ज़्यादा खुशबू देता है। શેરડી જેમ વધારે પીલાય पिलाए यानी निचोड़ा जाता है, तेम વધારે રસ આપે यानी कि गन्ना जितना ज़्यादा निचोड़ा जाता है उतना ज़्यादा रस देता है, रस આપે। સોનું જેમ વધારે તપે તેમ વધારે ચળકાટ ધારણ કરે। सोना जितना ज़्यादा तपता है उतना ज़्यादा चमक धारण करता है, चળકાટ ધારણ કરે। ઉદાર મનુષ્યો પ્રાણાંતે પણ પોતાના સદગુણો તજતા નથી। उदार मनुष्य प्राणों का अंत होने के बाद भी खुद के सद्गुणों को त्यागते नहीं है, तजता નથી। જગત તેમની સ્તુતિ કરે કે ન કરે, संसार उनकी स्तुति करे या न करे, તેઓ શ્રીમંત હોય કે ગરીબ હોય, वो अमीर हो या गरीब हो, તેઓ અલ્પાયુ હોય કે દીર્ઘાયુ હોય, वो अल्पायु हो या दीर्घायु हो, તેઓ ગમે તે સ્થિતિમાં હોય, वो किसी भी परिस्थिति में हो, પરંતુ તેઓ પોતાના પરંતુ તેઓ પોતાના માર્ગમાંથી ચલિત થતા નથી। लेकिन वो उनके मार्ग से नहीं हटते। ચલિત થતા નથી, માર્ગમાંથી ચલિત થતા નથી, માર્ગ से नहीं हटते। જે બીજાના માટે જીવતો નથી, जो दूसरों के लिए जीता नहीं, તેનું જીવન નિરર્થક છે। उसका जीवन निरर्थक है, जो दूसरों के लिए नहीं जीता। જીવવા ખાતર જીવવું એ તો કાગડા કૂતરાનું જીવન છે। जीने के लिए जीना तो कौवे और कुत्तों का जीवन है। જેઓ સૃષ્ટિના કલ્યાણમાં પ્રાણ પાથરે છે તેઓ પોતાનું જીવન સાર્થક કરે છે। जो सृष्टि के कल्याण में प्राण बिछाते हैं वो खुद का जीवन सार्थक करते हैं। पंडित सुखलाल जी। तो ये गद्यांश पंडित सुखलाल जी का है जो हमने पढ़ लिया है। अब इसके प्रश्न हम देखेंगे। पहला प्रश्न है, પરોપકારી મનુષ્યો કોના જેવા હોય છે, કેવી રીતે? परोपकारी मनुष्य किसके जैसे होते हैं, किस तरह से?
तो पहले प्रश्न का उत्तर passage की शुरुआत में ही है। ये देखिए, વૃક્ષો અન્યના સુખને માટે છાંયડો આપે છે, પોતે તાપમાં તપીને અને અસહાય ગરમી વેઠીને બીજાને પોતાના ફળ આપે છે। પરોપકારી મનુષ્યો એવા જ હોય છે। तो ये शुरुआत में जो है इसका उत्तर। अब दूसरा प्रश्न है, કાગડા કૂતરાનું જીવન કોને કહેવાય, यानी कि कौवे कुत्ते का जीवन किसे कहते हैं। तो इसका उत्तर यहाँ ऊपर देखिए, જીવવા ખાતર જીવવું એ તો કાગડા કૂતરાનું જીવન છે। जीने के लिए जीना तो कौवे कुत्ते का जीवन है। ये इसका उत्तर है, જીવવા ખાતર જીવવું કાગડા કૂતરાનું જીવન કહેવાય। तीसरा प्रश्न है, ઉદાર મનુષ્યોની કઈ બે વિશેષતાઓ અહીં દર્શાવવામાં આવી છે, यानी कि उदार मनुष्य की कौन सी दो विशेषताएं यहाँ दर्शाई गई है। तो चलिए इसका उत्तर देख लेते हैं। ઉદાર મનુષ્યો પ્રાણાંતે પણ પોતાના સદગુણો તજતા નથી। उदार मनुष्य अपने सद्गुणों को त्यागता नहीं है। और दूसरी विशेषता है, તેઓ ગમે તે સ્થિતિમાં હોય પરંતુ તેઓ પોતાના માર્ગમાંથી ચલિત થતા નથી। वो चाहे कैसी भी परिस्थिति हो अपने मार्ग से हटते नहीं हैं। तो उदार मनुष्य की दो विशेषताएं हमने देखी। तो अब हम चौथा प्रश्न लेते हैं, કોનું જીવન નિરર્થક છે, किसका जीवन निरर्थक है। तो ये देखिए इसका उत्तर ऊपर है, જે બીજાના માટે જીવતો નથી તેનું જીવન નિરર્થક છે। जो दूसरों के लिए जीता नहीं है उसका जीवन निरर्थक है। तो यहाँ पर हमने सारे प्रश्नों के उत्तर हल कर दिए हैं। तो चलिए ये यहाँ पर हमारा passage ख़त्म होता है।
तो ये था आज का वीडियो। आशा करती हूँ कि आपको बहुत पसंद आया होगा। इसी तरह के नए नए टॉपिक के साथ में जल्द मिलेंगे। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।